Hello and welcome to my channel friends. आज मैं ड्रॉ करने वाला हूँ rohit sharma की ये वाले फ़ोटो का sketch, और मैं किस तरीके से ड्रॉ करूँगा मैं ये आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा भी कि हम किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। सबसे पहले हम रेफरेंस फ़ोटो में दो लाइंस ड्रॉ करेंगे। पिक्सार्ट एप्लीकेशन का यूज़ करूँगा मैं लाइंस ड्रॉ करने के लिए। देखिए किस तरीके से, जैसे ये पेपर में दिख रही होगी आपको, इसी तरीके से हम फ़ोटो में भी लाइंस ड्रॉ करेंगे। लाइंस एकदम सीध में होनी चाहिए, इससे हम क्या फोटोग्राफ को अच्छे से मेज़र कर सकते हैं और उसकी आउटलाइन आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं। अब सिंपली मैं इसको जूम करके ड्रॉ करना स्टार्ट करूँगा। सबसे पहले मैं आइस से ड्रॉ करना स्टार्ट करूँगा। आई थिंक आइस जहाँ से स्टार्ट होगी। इसके बाद आइस के जो पास में जो आसपास जो उस वाले भाग को हम ड्रॉ करेंगे। इसके बाद नोज की जो ये वाली लाइन है, आइस के पास वाली, आई के पास वाली, इसको हम ड्रॉ करेंगे। ये लाइंस को फोटोग्राफ में जो लाइन है उसको और ये लाइन जो हमने पेज में जो ड्रॉ की है उसको अच्छे से ऑब्जर्व करना है और उसी से हमको ड्रॉ करना होता है। आइस का जो गोल वाला भाग है उसको भी ड्रॉ कर लूँगा मैं। इसके बाद आईब्रो को हम अच्छे से मेज़र करके ड्रॉ करेंगे। तो एक आइस तो ड्रॉ हो चुकी है, अब दूसरी आइस को भी हम इसी तरीके से ड्रॉ करेंगे। आई थिंक जहाँ से आएगी ये दूसरी जो आइस है, जहाँ से ड्रॉ करना स्टार्ट करूँगा मैं। इसके बाद इस वाली आइस की हम आईब्रो को ड्रॉ करेंगे, जहाँ से आएगी ये लाइन को टच होते हुए आईब्रो को ड्रॉ करेंगे। और ये जो नोज़ वाला जो हिस्सा है, नोज़ की जो आउटलाइन है उसको भी ड्रॉ कर लेंगे। तो आईब्रो इससे यहाँ से एकदम उसके सीध में ही है, हल्की सी ऊपर है, हल्की सी, लगभग उतनी ही ऊपर है जितने ऊपर की दूसरी वाली आईब्रो है। तो दोनों आइज़ तो ड्रॉ हो चुकी है। अब इसके बाद मैं नोज़ ड्रॉ करूँगा। नोज़ आई थिंक यहाँ से होगी।
अब इसके बाद मैं लिप्स ड्रॉ कर लूँगा अच्छे से देख करके, मेज़र करके कि नोज़ से कितनी दूर है, कितनी बड़ी है, इस तरीके से। इसके बाद मैं बियर्ड को ऊपर वाला हिस्सा ड्रॉ कर लूँगा। देखिए आप आईज से किस तरीके से मेज़र करके मैं ड्रॉ करूँगा, थिंक जहाँ से आएगी। इधर साइड की बियर्ड को भी मैं इसी तरीके से ड्रॉ करूँगा। अभी मैं नीचे वाली बियर्ड को ड्रॉ करूँगा। इसके बाद हम सर का ये वाला हिस्सा ड्रॉ करेंगे। फोटोग्राफ में आप देख सकते हो कि आईब्रो के पास में टच होते हुए ड्रॉ हो रहा है ये। अब ये नीचे वाला जो हिस्सा है इसको ड्रॉ करूँगा। लाइन से देखना है और अच्छे से ऑब्जर्व करते हुए हमको ड्रॉ करना होता है। तो फेस की अं-, के अंदर वाली आउटलाइन तो ड्रॉ हो चुकी है। अब इसके बाद मैं ईयर्स ड्रॉ कर लूँगा। जहाँ से मैं हेयर्स ड्रॉ करूँगा कान के हल्के से, आईब्रो के हल्के से ऊपर से।
तो फेस तो ड्रॉ हो चुका है। अब मैं इसके बाद नीचे का भाग, गर्दन और टी शर्ट को ड्रॉ कर लूँगा और इसी के साथ हमारी आउटलाइन हो जाएगी कंप्लीट। तो आउटलाइन हो चुकी है कंप्लीट। इसमें शेडिंग मैं इसके नेक्स्ट पार्ट में कर दूंगा, जिसकी लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगी, वहाँ पे डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद।